tableau को यूज़ करके ना आप अपना भी प्रोजेक्ट बना सकते हैं, जो इस एक लेक्चर के अंदर हम देखने वाले हैं। डेटा आपने डाउनलोड करना है, डेटा की सेंस आपने बनानी है और एट द एंड आपका प्रोजेक्ट रेडी होगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर अम्मार तुफैल और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। और भाई सीख रहे हो ना, दैट्स गुड अगर आप सीख रहे हो। Let's jump into the screen. यहाँ पे आपने गूगल पे जाना है, यहाँ पे लिखना है गूगल डेटा सर्च, ठीक है। तो इस तरीके से गूगल डेटा सर्च की वेबसाइट ओपन होगी। इसके अंदर आपने लिखना है ग्लोबल पॉपुलेशन। ग्लोबल पॉपुलेशन लिखने के बाद यहाँ पे फ्री पे क्लिक कर देना है। पहली आपके पास वेबसाइट आएगी कैगल डॉट कॉम की, आप इसके ऊपर चले जाएंगे। तो ज़ाहिर बात है आपको इसकी आईडी बनानी पड़ेगी, आप आईडी बना लीजिएगा इसकी। And then you can download the data by clicking here, और यहाँ पे क्लिक करने से तो ये हमारे पास वर्ल्ड पॉपुलेशन का लाइव डेटा सेट हमारे पास मौजूद है। हमने इसको उठाना है और उसी डेटा रेपोजिटरी के अंदर सेव कर लेना जो हमारे पास पहले भी मौजूद है। तो मैं डाउनलोड से यहाँ पे कॉपी करता हूँ, यहाँ पे इसको मैं पेस्ट करता हूँ और ये हमारे पास world population live data set आ चुका है। tableau में हमने जाना है, डेटा सोर्स पे हमने क्लिक करना है। डेटा सोर्स पे क्लिक करने के बाद हमने ऊपर डेटा पे जाना है। डेटा पे जाने के बाद new data source, text file है क्योंकि ये वर्ल्ड पॉपुलेशन CSV फाइल है, इसको मैं यहाँ से ओपन करता हूँ and it will be actually connected to our data set. तो यहाँ पे वर्ल्ड पॉपुलेशन का डेटा सेट ऑटोमेटिकली यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है, something like this. You can see कि हमारे पास नेम ऑफ द कंट्री है 2022, 20, 15, 2010, 2000 समथिंग समथिंग समथिंग, हमारे पास डेटा सेट आ गया। हम यहाँ पे एक नया शीट को ओपन करते हैं। इस शीट को मैं नाम दे देता हूँ जीरो सिक्स पॉपुलेशन डेटा। ये लिया हमने। अब हमने क्या करना है, बेसिकली जो हमारे पास नेम ऑफ द कंट्रीज हैं, it should be a location data set, geographical role है ये, और इसको हम कंट्री रीजन का नाम दे देते हैं। तो ये नेम आ गया हमारे पास and it will look like this. अब हमने क्या करना है, 2022 के डेटा सेट को यहाँ पे पेस्ट करना है और आप देख सकते हैं कि 2022 में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किस कंट्री की है। यहाँ पे अगर मैं इसको जूम इन करूँ, चाइना की सबसे ज़्यादा, फिर इंडिया की, फिर United States, Indonesia and then Pakistan. Pakistan की इस वक्त जो पॉपुलेशन है वो तकरीबन कितनी है जनाब, 23 करोड़ के करीब है, ठीक है। और अब हम क्या करते हैं, ये बेसिकली हमारे पास सम आ रहा है, ठीक है, और द यूनिट माइट बी डिफरेंट। यहाँ पे आपको थाउजेंड्स नज़र आ रहा होगा बट इट्स टोटली डिफरेंट। अगर मैं इसको यहाँ से काउंट में ले जाऊँ so it will be like this, and अगर मैं इसको एवरेज में ले जाऊँ it will be like this, हम इसको सम में रखते हैं मेजर को, ठीक है जी। तो ये हमारे पास डेटा सेट आ गया। मैंने सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है, ये हमारे पास ग्लोबल पॉपुलेशन पूरी के पूरा एक डेटा सेट हमारे सामने प्लॉ-, प्लॉट बन के हमारे पास ग्लोबल पॉपुलेशन का आ चुका है। It will take some time obviously, ये एक अच्छी खासी प्रोसेसिंग के बाद ये प्लॉट बनता है। सो अगर आपके सामने ये टाइम ज़्यादा ले, you don't need to worry about that, ठीक है। Usually it takes more time. और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चाइना है, फिर pakistan है, फिर इंडिया है, यहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा है और बाकी डिफरेंट किस्म की पॉपुलेशन है। कलर्स पे क्लिक करने के बाद एडिट कलर्स पे जाएं और यहाँ से यूजुअली जो लोगों को कलर पसंद होता है, मैंने पहले भी आपको बताया था, ऑरेंज या रेड और गोल्ड, इसको अप्लाई कर दें तो आपके पूरे डेटा सेट पे पॉपुलेशन के स्केल के ऊपर ये अप्लाई हो जाएगा। And you can also click on this one और आपका डेटा सेट कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आपको भी पता है अगर हमने पैन करना है तो यहाँ पे एफ़ को दबाऊंगा मैं, एफ़ को दबाने के बाद I can pan like this, ठीक है। सो ये पूरे का पूरा हमारे पास एक ग्लोबल पॉपुलेशन का डेटा सेट बन गया और ये हमने सिर्फ और सिर्फ अभी 2022 का बनाया है, ठीक है। सो हम क्या कर सकते हैं, इसको रिमूव करके हम यहाँ से 2010 का भी बना सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। ये 2010 का बन गया एंड इसके भी कलर्स आप अपनी मर्ज़ी से रख सकते हैं। मैं ग्रीन एंड गोल्ड करके देखता हूँ इस दफ़ा, and this is how it would look like, right जी। यहाँ से आप इसको शो को बंद करेंगे तो ये आपके सामने बेसिकली एक प्रॉपर, अ, जो है लीजेंड, लीजेंड भी आ रहा है। आप इसको भी फॉर्मेट कर सकते हैं, इसका नाम भी रख सकते हैं, whatever you want to do you can do with that. This is how you can actually plot a big plot और आप इस प्लॉट को डिफरेंट सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे शेयर भी कर सकते हैं आफ्टर एक्सपोर्टिंग इट। एक्सपोर्ट कैसे करना है वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। Like share subscribe this channel और बड़ी ही अच्छी बात होगी अगर आप इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते हैं। Take care, see you in the next one.